जय श्री राधा कृष्ण भगवान जी की, जय श्री गौरी शंकर भगवान जी की, जय श्रावण मास महात्म्य की। Mandir Shri Bansi Wale Mahatma यूट्यूब चैनल की ओर से हम आप सभी भक्तों का हार्दिक अभिनंदन करते हैं। श्रावण मास के इस परम पवित्र समय में भगवान शिव की पूरी श्रद्धा भावना से भक्ति करने पर अनंत गुना पुण्य फल की प्राप्ति होती है, मनोकामनाएं पूरी होती हैं, दुख दूर होते हैं, लेकिन श्रद्धा भावना पूरी होनी चाहिए। तो श्रावण मास में ही श्रावण मास महात्म्य की कथाओं को सुनना अपने आप में एक बहुत बड़ा पुण्य कर्म कहा गया है। श्रावण मास की इन कथाओं को आप प्रतिदिन हमारे चैनल पर सुन ही रहे हैं, तो आज 24वें अध्याय की कथा हम आपको सुना रहे हैं, जो कि इस प्रकार है। भगवान शिव शंकर जी महाराज सनत कुमार जी से आगे की कथा का वर्णन करते हुए कहने लगे हैं कि हे ब्रह्मापुत्र, पूर्व कल्प में दैत्य के भार से अति दुखी, विहल अति दीन हो पृथ्वी ब्रह्मा जी की शरण में गई हैं। उसके मुख से कथा सुनकर देवगणों के सहित ब्रह्मा जी ने क्षीर सागर में बहुत स्तुति द्वारा श्री हरि विष्णु भगवान को प्रसन्न किया है। ब्रह्मा जी सहित सब देवी देवताओं ने भगवान से कहा है कि हे प्रभु, कंस के अत्याचारों से पृथ्वी के सब वासी अब दुखी हो चुके हैं, वो देवी देवताओं को भी कष्ट देता है। इस कारण अब आप अवतार लेकर पृथ्वी का दुख दूर कीजिए, त्रिलोकी भर में शांति स्थापित कीजिए। भगवान ने ब्रह्मा जी और सब देवताओं की प्रार्थना को सुना है, भगवान प्रसन्न हुए हैं। ब्रह्मा जी के मुख से सब कुछ सुनकर दिशाओं में प्रादुर्भूत श्री हरि विष्णु भगवान जी ने कहा है कि हे देवता गणों, आप डरो मत, क्योंकि देवकी के उदर से वसुदेव द्वारा अवतार ग्रहण कर मैं अवश्य ही पृथ्वी का कष्ट हरूंगा। आप देवतागण पृथ्वी पर जाकर यादव रूप से उत्पन्न हो और मेरी लीला में सहयोग करें। कंस का वध मैं अवश्य करूंगा। ऐसा कहकर प्रभु अंतर्ध्यान हुए हैं। देवकी के जठर से उत्पन्न होने पर वसुदेव ने भगवान को कंस के डर से गोकुल में रखा है। वसुदेव जी भगवान श्री कृष्ण जी को गोकुल में पहुंचा कर आए हैं, क्योंकि पूर्व जन्म में नंद और यशोदा ने तपस्या करके भगवान से ऐसा वरदान मांगा था कि हे प्रभु, अपनी बाल लीलाओं का सुख हमें देना, हम आपकी बाल लीलाओं को देखना चाहते हैं। और देवकी वसुदेव ने तपस्या करके ये चाहा था कि हे प्रभु, आप जैसा पुत्र हमें प्राप्त हो। वसुदेव देवकी को भगवान ने कहा था कि मेरे जैसा तो और कोई नहीं हो सकता, मैं स्वयं ही आपके यहाँ पर अवतार लूंगा। तो इस कारण प्रभु ने अपने इस अवतार द्वारा वसुदेव देवकी को दिए हुए वरदान को भी सत्य साबित किया है और नंद यशोदा के घर प्रभु अपनी बाल लीलाओं का सुख देने लगे हैं। उनको भी आनंद मिला है। ठाकुर जी की मधुर लीलाएं देखकर सभी ब्रजवासी आनंदमग्न रहते थे। कंस के अत्याचार बढ़ने लगे हैं। फिर ठाकुर जी ने मथुरा में आकर सब गणों सहित कंस का वध करके सब ब्रजवासियों के दुख को दूर किया है, पृथ्वी का कष्ट हरा है। सब ब्रजवासी आज भगवान से प्रार्थना कर रहे हैं कि हे कृष्ण, हे कृष्ण, हे महायोगिन, हे भक्तों के अभय दाता, हे शरणागत वत्सल, आप हम सब की रक्षा करें। हे देव, हम आपसे कुछ प्रार्थना करना चाहते हैं, उसे आप सुनिए। हे प्रभु, किसी को भी आपके जन्मदिन का ज्ञान नहीं हुआ। जान लेने पर सब लोग उस रोज वृद्धापनोत्सव करेंगे। इस प्रकार उनमें भक्ति देखकर, श्रद्धा तथा अपने में आत्मीयता देखकर भगवान ने सबसे जन्म दिवस में होने वाले कार्य को कहा है। उन्होंने सब विधि श्रवण कर उसी विधान से व्रत किया है। व्रत करने वाले भक्तों को भगवान ने बहुत वरदान दिए हैं। इसमें से एक प्राचीन इतिहास से कहते हैं, अंग देश में उत्पन्न मितजीत नाम वाला राजा हुआ। उसका पुत्र महासेन नाम वाला हुआ। वह सत्य द्वारा जीतने वाला तथा सत्य मार्ग का अनुयायी था। वह सर्वज्ञ राजा सविधि प्रजा को प्रसन्न रखता हुआ रक्षा करता था। उस समय देव योग से पाखंडियों के साथ बहुत दिनों तक रहन सहन होने से उनके संसर्ग से राजा अधर्म के कार्यों में लग गया है। उसने वेद शास्त्र तथा पुराणों की बहुत निंदा की है और वर्णाश्रम धर्म से बहुत द्वेष करने लगा है। हे मुनि सत्तम, यों काफी समय बीतने पर काल के वशीभूत हो वो यमदूत के वश में हुआ है। पाश बंधन में बांधकर यमदूतों ने यमराज के समीप लाकर दुष्ट संगति योग से उसे बहुत पीड़ा तथा ताड़ना दी है। फिर नरक में गिरकर वह बहुत काल तक यातनाओं को भोगता रहा। सब यातनाओं को भोगकर अवशिष्ट पाप द्वारा वह पिशाच योनि को प्राप्त हुआ है। भूख प्यास से दुखी हो मारवाड़ देश में घूमता हुआ किसी व्यापारी के शरीर में प्रवेश कर उसी के साथ पुण्य देने वाली मथुरापुरी को गया है। मथुरा के पास पहुंचा तो मथुरा के रक्षकों ने उसकी शरीर से उसे अलग किया है। वह वन में तथा ऋषियों के आश्रमों में घूमता हुआ कदाचित देव योग से श्री कृष्ण जन्माष्टमी के दिन मुनियों तथा ब्राह्मणों द्वारा की जाने वाली महापूजा और नाम संकीर्तन आदि से रात्रि भर जागता रह गया। सविधि सब धर्म कार्यों को उसने देखा है, कथा सुनी है। उसे अनंत गुना पुण्य फल प्राप्त हुआ है, जिससे उसी क्षण ही वह निष्पाप, पवित्र और स्वच्छ चित्त वाला हो गया है। उसी समय प्रेत शरीर छोड़कर वह विमान द्वारा श्री हरि विष्णु भगवान जी के विष्णु लोक को गया है। यमदूतों से त्यक्त हो दिव्य भोग समन्वित हुआ है। हे सनत कुमार जी, इस व्रत के प्रभाव से श्री हरि विष्णु भगवान जी के सानिध्य से उसने मुक्ति फल को प्राप्त किया है। तो यहीं पर श्रावण मास महात्म्य के 24वें अध्याय की इस कथा का विश्राम होता है। इस कथा में स्पष्ट बताया गया है कि बुरी संगत का हमेशा बुरा ही परिणाम मिलता है और भक्तों के संग से सदा कल्याण होता है। तो आज की इस कथा को आपने सुना, आप सबका हार्दिक धन्यवाद। जैसा कि आप सभी जानते हैं कि श्री राधा अष्टमी का व्रत अब आने ही वाला है, उसी खुशी में प्रतिदिन हम आपको श्री राधा रानी जी की सुंदर लीलाओं की कथाओं को सुना रहे हैं और श्री राधा अष्टमी व्रत से संबंधित काफ़ी वीडियो हमारे चैनल पर आ रही हैं। उन सभी वीडियोस को आप जरूर देखें। श्री राधा अष्टमी का व्रत भी आप अवश्य रखें, क्योंकि एकमात्र श्री राधा अष्टमी का व्रत रखने से ही सभी मनोकामनाएं पूरी हो जाती हैं, दुख दूर होते हैं, भगवान के चरणों में प्रेम हो जाता है। तो उन कथाओं को भी आप जरूर सुनें। इस कथा को आपने सुना, आप सबका हार्दिक धन्यवाद। भगवान श्री राधा कृष्ण जी की, भगवान श्री गौरी शंकर जी की श्रावण मास महात्म्य की अनंत कृपा सदा आप सब पर, आपके परिवार पर बनी रहे। इसी मंगल कामना के साथ जय श्री राधा रानी सरकार की, जय श्री कृष्ण भगवान की, जय श्री गौरी शंकर जी भगवान की, जय श्रावण मास महात्म्य की। ओम नमः शिवाय। जय जय श्री राधे, जय जय श्री राधे, जय जय श्री राधे श्याम।